दोस्तो, पपीता एक ऐसा फ़ल है जिसे पेट खराब होने या फिर बीमार होने के वक्त ही सबसे जादा याद किया जाता है लेकिन पपीते के गुण इससे कहीं जादा है डाइट में पपीता सामील करने से आपको कई जबर्दस्त फायदे होते हैं पपीता एंटी अक्सिडेंट से भरपूर होता है पपीता में केरोटी नायड एक एंटी अक्सिडेंट है जो मुक्त कणों को बेशर करता है पपीता केरोटी नायड के सबसे अच्छे सुरूत में से एक है तो चलिए वीडियो में हमारे साथ बने रहिए हम आपको बताते हैं पपीते के जबर्दस्त फायदे बिस्तार से केंसर के खत्रे को करता है कम पपीते में लाइकोपीन होता है जो केंसर के खत्रे को कम कर सकता है ऐसा माना जाता है कि पपीता केंसर से लड़ने में काफी मददकार है जिनका किंसर का इलाज चल रहा है उन्हें पपीते का सेवन जरूर करना चाहिए कलेस्ट्रोल कम करने में सहायक पपीते में उच मातरा में फाइबर महजूद होता है साथ ही ये विटामिन सी और एंटियोक्सिडेंट से भी भरपूर होता है अपने इनी गुणों के चलते कलेस्ट्रोल को नियंतरित करने में काफी असरदार है वजन घटाने में सहायक एक मध्यमाकार के पपीते में 120 केलोरी होती है ऐसे में अगर आप वजन घटाने की बात सोच रहे हैं तो अपनी डाइट में पपीते को जरूर सामील करें इसमें मवजूद फाईबर सुजन को घटाने में मददगार होते हैं रोखपरतीरक्षा बढ़ाने में मददगार रोखपरतीरक्षा अच्छी हो तो बिमारिया दूर रहती है पपीता आपके सरीर के लिए औसक भीटामीं C की मांग को पूरा करता है ऐसे में अगर आप हर रोज कुछ मातरा में पपीता खाते हैं तो आपके बिमार होने की असंका भी कम हो जाती है आँखों की रोसनी बढ़ाने में मदद करता है पपीते में विटामीन C तो भरपूर होता ही है साथ ही विटामीन A भी पर्याप्त मात्रा में होता है विटामीन A आखों की रोशनी बढ़ाने के साथ ही बढ़ती उम्र से जुड़ी कई समस्याओं के समादान में भी कारगर है पपीते के सेवन से पाचन तंत्र भी सक्रिये रहता है पपीते में कई पाचक एंजाइम्स होते है साथ ही इसमें कई डाइटरी फाइबर्स भी होते है जिसकी वज़ा से पाचन किरिया सही रहती है पिरियेट्स के दोरान होने वाले दर्द में आराम जिन महिलाओं को पिरियेट्स के दोरान दर्द की सिकायत होती है उन्हें पपीते का सेवन करना चाहिए पपीते के सेवन से एक और जहां पिरियेट साइकिल नियमित रहता है वहीं दर्द में भी आराम मिलता है तो दोस्तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही ऐसे ही इंट्रेस्टिंग और महतपून जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें आसा करता हूँ दोस्तो आज की जानकारी आपको बेहत पसंद आई होगी ऐसे ही नई नई जानकारिया हम आपको देते रहेंगे